स्वागत है आप सभी का आज के हमारे इस वीडियो में। और आज की वीडियो में आपको बताएंगे कि जो पांच जल सखियां पानी जांच के लिए रखी गई थी, आगे उनका क्या काम होगा, क्योंकि कई लोग कमेंट में ये पूछ चुके हैं, दीदी जो पांच जल सखी रखी गई थी वो आगे क्या करेंगी, उनका क्या होगा। चलिए हम आपको बताते हैं आज की इस वीडियो में। वीडियो पूरा एंड तक देखिएगा, छोटी सी वीडियो है, आपको सही जानकारी मिल जाएगी। सबसे पहले तो आपको बता दें कि जल सखी किसे कहते हैं, क्योंकि पांच जल सखी पानी जांच के लिए रखी गई थी। इसके अलावा एक जल सखी जो कि जल जो कर है, टैक्स है, उसको वसूलने का काम के लिए रखी जाएगी। तो कुछ ये जो जानकारी है आपको समझ लेना ज़रूरी है। तो जल सखी किसे कहते हैं? jal jeevan mission के अंतर्गत ग्रामीण इलाकों में जो जल समितियां बनाई जा रही हैं, यानी कि ग्राम पंचायत स्तर पर जल समिति बनाई जाएगी। जब भी पानी टंकी लगने का काम होगा, जो अगर आपके गांव में नहीं शुरू हुआ है या हो गया है, जल समिति बनाई गई होगी पहले। तो जल समिति जब बनाई जाती है तो उसके बाद उस समिति में कौन-कौन लोग होते हैं। तो समितियां जो होती हैं ग्राम जल आपूर्ति प्रणालियों की योजना, क्रियान्वयन, प्रबंधन, संचालन और रख रखाव करती हैं। यानी कि जो पानी की टंकी बनेगी, अब उस टंकी से जो भी पानी सप्लाई होगा गांव में, प्रत्येक घरों में जाएगा, और भी जो वहाँ पे ज़रूरतें हैं जिसको जिसको आ सकता है, तो जहाँ जहाँ पे मतलब कनेक्शन दिया जाएगा। तो अब पानी टाइम से जो है सप्लाई होना, पानी भरा जाना, पानी की देखरेख, टंकी की साफ़ सफाई की देखरेख, संचालन वगैरह, जो भी प्रबंधन वगैरह है, जो भी व्यवस्था है पानी की लेकर, टंकी को लेकर के, उसको देखने के लिए कोई ना कोई तो एक स्टाफ तो होगा ही, उसको निगरानी देखरेख आखिर कौन करेगा, तो वो जल समिति ही करती है। अब जल समिति में दस या पंद्रह सदस्य होते हैं, दस भी हो सकते हैं, पंद्रह भी हो सकते हैं, कम से कम दस लोग होंगे और अधिक से अधिक पंद्रह लोग। अब ये दस के दस या पंद्रह के पंद्रह लोग सब पुरुष नहीं होते हैं, इनमें महिलाएं भी होती हैं। और इसमें बताया गया है, अब जो महिलाएं होंगी वो पचास प्रतिशत होंगी, कम से कम पचास प्रतिशत महिलाएं, मतलब कि अगर जल समिति में दस लोग हैं तो पाँच महिलाएं होंगी और पाँच पुरुष होंगे। और अगर पंद्रह सदस्य हैं तो उसका आधा कर लीजिए, सात या आठ जो है महिलाएं होंगी। तो इस प्रकार से पचास प्रतिशत सदस्य जो हैं वो महिला सदस्य समिति में होते हैं। और ये महिला सदस्य स्वयं सहायता समूहों के दीदियाँ होंगी। अगर समूह नहीं बने हैं तो फिर अन्य दीदियाँ गांव की ली जाएंगी, महिलाएं जो जागरूक सक्रिय होंगी। नहीं तो अधिकतर समूह हर गांव में होते ही हैं, तो समूह की ही दीदी को इसमें लिया जाएगा।
मान्यता प्राप्त सामाजिक और स्वास्थ्य कार्यकर्ता भी इसमें लिए जाएंगे, जैसे कि आशा दीदी। तो सभी को पता है कि पांच जल सखियों में एक आशा दीदी को भी लिया गया है, तो आशा दीदी भी होगी या फिर आंगनवाड़ी की दीदियां भी इसमें शामिल हो सकती हैं। कोई अगर आपके गांव में शिक्षक हैं, टीचर हैं, अध्यापक हैं तो उनको भी इसमें शामिल किया जा सकता है। तो कुल मिला के इस प्रकार से महिलाओं को शामिल किया जाएगा। समूह की दीदियां हो या समूह नहीं तो अन्य कोई है, या आशा आंगनवाड़ी हैं, शिक्षक हैं, इन लोगों को शामिल करके। और बाकी जो है पुरुषों में जैसे कि वार्ड मेंबर हैं या और भी जो लोग हैं उनको मिला करके, जो भी जागरूक लोग हैं, अध्यापक वगैरह हैं, टीचर वगैरह हैं या कोई भी हैं, तो उनको शामिल करके जो है समिति बनाई जाती हैं। अब समितियों में शामिल इन महिलाओं को ही जल सखी कहते हैं। यानी समिति में जो महिलाएं शामिल की गई हैं, पानी की देखरेख व्यवस्था संचालन के लिए समिति में पांच दीदी रखी गई हैं या सात दीदी रखी गई हैं, जो भी है समिति में शामिल हैं, तो वो ही जल सखी कहलाती हैं। अब समिति में रहकर ये जल सखी का काम क्या होगा, तो जल सखी जो होती हैं वो ग्रामीण इलाकों में वर्षा के जल की बर्बादी रोककर उनके जल संरक्षण और पानी के महत्व के बारे में लोगों को जागरूक करती हैं। अब जो जल सखी कर वसूली का काम करेगी वो इन दीदियों में से भी कोई दीदी हो सकती है, अगर अप्लाई किया है तो वो इस पद पे भी कार्य कर सकती है, और या फिर समूह के अन्य दीदियों में से भी कोई दीदी हो सकती है। तो जो कर वसूली का काम करेगी वो भी जल सखी होगी, जो समिति में जुड़ी दीदियां हैं वो भी जल सखी हैं। तो अब आप समझ गए होंगे जल सखी किसको किसको कहा जाता है, कौन दीदी जल सखी कहलाती हैं। तो अब जो दीदी चुनी गई थी वो समिति में ही इस तरह से जुड़ी होंगी, जो पानी व्यवस्था को देखेंगी। यही कुछ अपडेट है जल सखी को लेकर के। तो आगे जो भी और जानकारी मिलेगी हम आपको बताएंगे। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया जरूर कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ। आज के वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।